तो गाइस वाट्स आप वेलकम बेक टो माई यूटुब चैनल एमल टैन ब्लोक्स तो आज जा रहे है आसाम भी हू मनाने तो और आगे का व्यू देखिए एभी रोट में बहुत मज़ेदार व्यू आने वाला है और देखिए यह टर्णिंग सबसे पहले तो यह टर्णिंग को गवर कि एक टम स्नेक का देशा है अभी मैं थोड़ा टैम लैप्स में कनवर्ट करूंगा इसे जब देखना कितने टर्णिंग है इसमें और आगे देखिए वीडियो कि आप गाइस यह एम्बूलेंस को चेक किजिए अगा अगे में वही एम्बूलेंस है जो इतने एमर्जंसी से आ रहा था पर अभी औरेंज लेने के लिए रुखाए इसा फाइदा नहीं उठाना चीए या रेलो को यह आगे हमारा मेगा लया जाने का रेलवे ट्रेक पर यह अभी बन दे पता नहीं किसले बन करवा दिया यह तो यह तो खुल जाता और कितने मज़े लगता क्या करूँ अभी कुछ नहीं कह सकता और काइस व्यू किसा लग रहे आप लोग को मेंन में बताईए पूरा मज़ा का व्यू है आसाम का मतलब मैं भी इतना एक्साइटेट हो गया था कि जैसे सुना आसाम जाना है बहुत मज़ा आ रहा था दिल गार्डेन गार्डेन हो ग देखिए इतने मज़ेदार रोड है यहां पर मतलब एतना मखन जैसा जा रहा है पर इदर में कुछ-कुछ स्पीड ब्रेकर भी बीच बीच में बना दिया है हाईवे में कौन स्पीड ब्रेकर बनाता है समझ में नहीं आया है अभी तक मुझे यह देखिए क्या होगे कट करके वोईस ओवर धाल रहा हूँ क्योंकि बहुत सारा गाना प्ले हो रहा था पता नहीं कौन सा गाना कौन कोपिराइट मार दे इसलिए मैं रिक्स नहीं लेना चाहता हूँ और देखिए हम लोग आके जा रहे हैं अभी बस बनते रहे हैं चैनल के साथ अगर अब तक लाइक शेर सब्सक्राइब नहीं किया हो तो लाइक शेर सब्सक्राइब कर लेना और बैल आइकन को प्रेस कर देना ताकि अगले निव अपडेट के लिए आप लोगों पता चल जाए बस यहां से अभी लेफटन लेना यह पर आगे में ट्रेफिक रुपवा दिया है तो पेले उन्हें जाने दिजिए फिर हम लोग चलते हैं लेफ साइट को जागे रोट पहुच चुके हम लोग इस चाहा का नाम जागे रोट है बस तो देखिए आगे को यह क्या लिखा है आसमिस में लिखाए मुझे ने पकण ना आता तो नहीं पता मुझे यह जागी रोट है यहां पे लेखिये है, मैं परे कप्राओ सब का दुकाने दूस्त representations में अगर कोई आते हो तो ले सकते हो यहां से बहुत मज़ेदार प्लेस है यह वी देखिये आगे तो गाईस अभी हम लोग जागे रोज से निकल रहे हैं यहां पर बहुत ट्रेफिक लग गया है फ्लाइवर बन रहा है तो मेरे मुझे निकल गया फ्लाइवर बन रहा हैій को यहां से adaption का पटरी भी coincidence राइड में रेल्वे ट्रेक्ट और हम लोग निकल चुके है जगे रोट से देखिए अभी जा रहे है तो मुरीगाव और यहां पर गाई सब लोग खेट बहुत मज़ेदार व्यू आता है खेट से देखिए एक बार मेरे लेफ साइड राइट साइड देखिए कितने मज़ेदार खेट का व्यू आ रहा है यह चोटा सा फुल प्रॉस करते है अभी फिर आगे जाते हैं देखते हैं क्या हुता है आगे पता नहीं कौन सा घटना सामने आ जाए तो देखते रहे हैं बनते रहे हैं चैनल के साथ अभी जा रहे है नॉर्मल अगर मैं वहां पर जल्दी पहुच जाओंगा तो और वीडियो बनाओंगा अगर नहीं पहुच सका तो उसके बाद तो बस चलने का ही होगा सबसे बार दिख रहे हैं आप लोगों को सिमेंट चेथी मेरे लेफ साइट पर और राइट साइट पर मेला लगता है बहुत बारा मेला जो कि आप लोगों को पता होगा आसा में बहुत फेमास है वो मेला तो वही देखिये जिस सिमेंट फेक्ट्री का बात कर रहा था मेरे ठीक आगे में ब्लू और फिल्वर कलर का जो आप लोगों को दिख रहे हैं यहाँ पर पेले रोड इतना खराब था इतना खराब था कि मत ही पुछ पर अभी तो क्यूंकि यहां पे ट्रकों सब चलता है तो इसलिए रोड अच्छा बना दिया यहां पर एक पपी मजा से आगया था रोड के बीच में देखिए अभी आगे बढ़ते वें फिटे आगे में आप लोगों को एक किसमें दिखाऊंगा पूराना जमाना का ब्रीज देखिए यह बस एक टाइम में मतलब वन साइट वेहिकल जाता है जैसे कि हमारे साइट अभी खुल आए तो नेक्स साइट का वेहिकल को रोग कर रखा होगा अभी तक क्योंकि यहाँ पर खले सिंगल साइट का ही जाता है बहुत पूराना ब्रीज है और इसके साइड में एक सोचा था कि ब्रीज बनाएगा पर ब्रीज हो नहीं पाया अभी तक कि देखिये अभी आगे में कितना गारी अटका वाए गया पूरे मज़े से यहां पर अटका कि रखता है यहां पर देखिये और मेला में जाने के लिए हम लोगों को यहां से पैदल जाना होता है गारी ही गारी यह पुरा जबकि हमारे साइट आग स一次 शाब देगा और देखिए यहां पे ट्रेफिक हो जाएगा रोग देता है ट्राफिक यहां पर किया हम लोग अलग साइट से निकल चुके है कि यहां का रोड भी जाही बन जाएक तम है यहां लोग आई भी पकट जाए फिस तो हाइवे में मतलब नर्मल प्रोटी है हाइवे जैसी पकट खकते हैं आप लोगी और यह देखिए यह चुड़िया मेरा एक्शन केमरा का सेट अप देख लिए मैं लाना ही भूल किया था इसका सेट अप और यह साइट का व्यू देखिए आगी का व्यू मजिदार आ रहा है पर मैंने उस ताइम में स्क्रीम में टैप नहीं किया था इसलिए थोड़ा अनुखा जैसा आ गया विक्या ही कर सकते हैं तो देखते रहिए आगे क्या होता है क्या होता है देखिए देखिए हल्मेक का जालान